Hello friends, welcome back to my channel. चेहरे पे ग्लो लाना हो या फिर दाग धब्बे हटाना हो, इन सब का इलाज आपके किचन में ही मौजूद है। आज मैं कुछ ऐसे देसी नुस्खे लेके आई हूँ जिसके हेल्प से चेहरे पे तुरंत पार्लर जैसा निखार आ सकता है और आप अपने फेस पर Instant glow इसे ला सकते हैं। स्किन को यूँ तो चमकदार बनाने के बहुत उपाय हैं, लेकिन आज जो मैं उपाय लेके आई हूँ स्किन केयर रूटीन के जो मैं बात करूँगी वो इसको यूज़ करना बेहद आसान है। तो हाँ, बट आगे बढ़ने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड बेल आइकन को क्लिक कर दें सो that आपको मेरे लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दें। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो आपके किचन में मौजूद है स्किन को ग्लो स्किन में ग्लो लाने के लिए वो है टमाटर। चूँकि गर्मियों का मौसम है तो तेज़ धूप से स्किन जो होती है ना झुलस जाती है, और अगर ऐसे में अगर आप टमाटर का यूज़ करते हो तो इससे चेहरे में ठंडक भी पहुँच मिलता है और ये कूलिंग एजेंट की तरह काम करती है। इसके अलावा अगर स्किन को साफ़ करना हो या glowing skin के लिए भी आप टमाटर का यूज़ कर सकते हो। बस आपको क्या करना है, इसके लिए टमाटर में तो कुछ बूंदे नींबू की मिला दीजिए। टमाटर और नींबू की रस इन इन दोनों को मिलाकर अगर आप स्किन पे लगाते हो तो इससे टैनिंग कम होने में हेल्प मिलती है। इसके अलावा अगर चेहरे में दाग धब्बे हैं तो उससे भी टमाटर और नींबू लगाने से दाग धब्बे बिल्कुल कम हो जाते हैं। नेक्स्ट जो है टमाटर के अलावा दूसरा है नींबू। नींबू जो सबके किचन में अवेलेबल होंगे ही। तो नींबू को क्या करना है, आपको नींबू का रस निकालना है एंड then उसमें शहद मिला देना है। तो नींबू का रस और शहद दोनों मिलाकर अगर अगर आप फेस पे अप्लाई करते हो, दस से पंद्रह मिनट तक के लिए आपको लगा के रखना है एंड then उसके बाद अगर आप फेस को धो देते हो तो ये एंटी एजिंग मास्क की तरह काम करता है। इसे इसमें फेस को जमा बनाए रखने में हेल्प मिलती है। हाँ, इस बेहतर रिजल्ट के लिए आपको इसको हफ्ते में दो बार ज़रूर लगाएं। तो नींबू और शहद दोनों मिला कर अगर अगर आपको एंटी एजिंग मास्क चाहिए तो नींबू और शहद दोनों मिला के यूज़ करें। नेक्स्ट जो है वो है, जिसका इस्तेमाल मैं भी करती हूँ, वो है कच्चा दूध। कच्चा दूध को अगर आप स्किन face mask बना के यूज़ कर लो या फिर ये फेस मॉइस्चराइज़र की तरह भी बना के आप इसका यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा ये फेशियल क्लींजर की तरह भी आप इसका यूज़ कर सकते हो, क्योंकि जो कच्चा दूध होता है उससे टैनिंग या पिंपल्स है या फिर एक्नी है या फिर झुर्रियाँ जो होती है वो है या फिर स्किन डैमेज होती है या फिर फाइनेंस है, तो इन सब को कम करने का ये काम करता है। तो कच्चा दूध स्किन के लिए काफ़ी अच्छा होता है। आप इसका face pack भी तैयार बना करके तैयार कर सकते हो। तो face pack बनाने के लिए क्या करें, जस्ट कच्चा दूध लेना है आपको और मुल्तानी मिट्टी उसमें मिला दें। कच्चा दूध और मुल्तानी मिट्टी मिला करके जो एक पेस्ट तैयार होगा उसे आप फेस पे दस से पंद्रह मिनट तक के लिए लगा दें। जब दस से पंद्रह मिनट हो जाए तो नॉर्मल पानी से फेस को वॉश कर लें। कच्चे दूध का यूज़ आप मॉइस्चराइज़र बनाने बनाकर भी कर सकते हो। जस्ट इसके लिए आपको कच्चा दूध चाहिए और ग्लिसरीन चाहिए। तो कच्चा दूध और ग्लिसरीन मिला करके आप कॉटन बॉल की हेल्प से अपने चेहरे पे इवन होठों पर इसको यूज़ अप्लाई करें और पंद्रह से बीस मिनट तक के लिए छोड़ दें सूखने के लिए। एंड then उसके बाद अपने चेहरे को नॉर्मल पानी से वॉश करें। तो ये फेस को मॉइस्चराइज़ करने का काम करते हैं। कच्चे दूध जो होता है उसके हेल्प से आप फेशियल क्लींजर भी बना सकते हैं। फेशियल क्लींजर से ये होगा कि डेड स्किन सेल्स है या फिर ऑयली फेस है या फिर गंदगी है, तो इन सबको हटाने का ये काम करती है। नेचुरल क्लींजर की तरह ये कच्चा दूध काम करता है। इसके लिए जस्ट आपको दो बड़े चम्मच कच्चा दूध लेना है एंड then उसको उसमें थोड़ा एक चुटकी हल्दी मिला दें। कच्चा दूध और हल्दी इन दोनों को मिला दें और कॉटन बॉल की हेल्प से उसमें डुबो डुबो करके फेस पे अप्लाई करें और गर्दन पे भी अप्लाई करें और दस से पंद्रह मिनट के बाद फेस को नॉर्मल पानी से धो लें। तो इसे ये फेशियल इस तरह से अगर आप यूज़ करते हो हल्दी मिला के, तो ये फेशियल क्लींजर की तरह काम करता है।
ओके फ्रेंड्स, इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे कुछ नए टिप्स के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।